लेकिन हम आपके लिए पहारों में ठीक हैं यह आप के ले ठीक है यह उत्तर खंड आपका है यहाँ का अधिकल आपका है यहाँका जंडल आपका है इस भैर कचल बाग बढ़्या वितरका बिरला के ले नोना हमारा पॉडर होट लूमा पटरी यूपी बिहर के ले करें आप सभी को मेरा प्यार ब्रह नमस्कार मैं स्युम्रावत आपका मेरी यूटीब चनल आप पाड़ी व्लोग के साल तो दो आज का व्लोग बहुत महत्तपूर रहने मैं इस वीडियो के मादन से मैं आपको बथाना चाहूंगा कि हमाले भू कानुन और हमाले जो मुल निवास है उनीस सो प्रास कितना महत्तपूर है तो आज मैं आ रहा हूं देवी मंदर कोड़वार में और यहां पर रैली का आयजन किया गया है तो यहां पर बहुजा बहुत वकानुन कितना जराँ तो अब ही हम लोगों से पूछ पोचमे करें गया नोब की विचार है है वो कानुन के उंकी सरकार से क्या मंगे है हनला है कता music कर दो कि नमस्कार जेपी बलूनी मेरा घर जो लिखाल चलु सेड़ वाल पुल्यासु है यहां बर हमको साथ साल हो गए कोई भी गास नहीं हुआ जब से उद्रा खंड हो गया और प्रेशानी हो गई ना जाने कर राता है ना पिंदन है हमारी 53 सो अब्जीं पैंड ही हडार मारी 53 जिल्जीडे एचाइच नहीं में वीं पर्णाइकर शाल Fruit झाट फूर्म मेंरे 25 शाल्याद हमारी चंदा बहुत परेशान है रासन नहीं है उनके लिए पाणी नहीं है आने जाने के छुकता नहीं है जानी चाल के बाद तुमारा किरा नहीं पड़ेगा रोड़े राम को पुठा नहीं है जे वारत जे उत्राखन उत्राखन और इस भारत देश के लिए सहीद में तमाम सहीदों को नमन करते हैं उत्राखन की इस दे भूमी कोड़ार में आए आप समस्त लोगों का मैं हिर्दे की कहराई उसे नमन करता हूँ मूल निवास और पोकार्नों जेसे मुख्य बिंदो होने चाहिए जो कि आज इस उत्राखन के पिकास के लिए हमने धुरू से मागा था लेकिन ये फोकानों क्या है मूल निवास क्या है इसका साइड एफेक्ट क्या है ये सब हमारे साथियों ने अलग अलग मंद पर अलग अलग रेलियों में हलद्वानी में तेरह दून में और हर देगे बता दिया है मैं तो सिर्फ अब ये बताओंगा कि करना क्या है अब हमने इसमें करना क्या है हम इन शक्तों में बिल्कुर सोट में बोलते जाएंगे हम ये बोलेंगे सर कटा सकते हैं लेकिन सर कटा सकते हैं लेकिन छुग नहीं सकते अब हम अपनी मुहिम पर खूकानों मूह युवास लेके लेंगे हम आप रुक नहीं सकते, एक दुधरी बात है, इसके साथी में दुधरी एक पाता दखाना, हम पहाडी सेर हैं, गड़ते हैं, गड़ते हम, हम दिखाते नहीं है, इसी क्यों पर मैं एक और बात आपको बताता हूँ, हम पहाडी सेर हैं, हम पहाडी सेर हैं, किसी के पैर नहीं हम पहारी सेर हैं, हम किसी के पैर नहीं, अगर जामी सरकार ऐसे ही आंखून की रही, तो आपकी खेर नहीं, इन सब्चों के साथ मैं अपने भासन खतम करता हूँ, और शेर दिलाता हूँ आप सब को, कि आप मुत्ता बना दो, क्या है, कैसा है तो छोड़ दू, आप सिर्फ य अपना बासन करता हूँ, आपको खोटी-खोटी धन्यवाद देता हूँ, और जो लोग पुटी जीवी है, वो इस मोहें में है, और जिनको पुटी की जुरूद रही है, वो घर में है, मैं पुने चिपिल से बोलता हूँ, सब्सक्राइब अपना हग लो, दन्यवाद, एक जैसे आपकी मर्जिया बैसे इसका है, एक बार इंदा में एक एक एंट्समू की, आज जबने हमारों, चौबिस सालों में, जो भी आज तक हमारी सरकारी थी, इन्होंने हमें पहाड़ों में, मूल बुच्छ विदाएं थी, इसे आजपतान हो गया, इसकूल हो गया, और में मस्तर है, और इन नेताओं ने हमारे पहाड़ से जो मूल निवास और भोकानून का अधिकार था, वो एक दम से खतम कर दिया, तो अब हमारे पास संकट यह है, कि हमारे जो पहाड़ में जमीने हैं, वहाँ पर यह भारी लोगों का, यह यहाँ पर बसाई जा रहे है, ल तो कल को हमारा जो अस्तित्व है, जो हमारे पूर्वजों ने वहाँ पर पहाड में रहे है, उन्होंने मेनत किया है, उन्हों का ढूंगा गारा चाडरी, उनका कुछ नहीं रह जाएगा, उन्होंने जो तपश्या करी थी, और तपश्या सारी खतम हुआँ, हम आने वाली कोई पार्टी वागती है, हम अपने पहाड के लिए लग रह रहे हैं, अपने जल जंगल जमीन के लिए लगते हैं, वहाँ को यह मेसेज देना जाता हूं कि भुलाओ, अभी भी तुम मजबूर में तुम छोड़ करके आ रख्यों पहाड, हमने पलायन नहीं किया, उनको ब पड़ाना पर क्या करेंगे हैं, हमें पलायन बहुत आसान सब्स हैं, हमें एक हिताब से बगाये गया है, तो मैं यह वहाँ को यहीं बोलूँगा, कि अपने पुर्खों के लिए उनके बारे में पढ़ो, उनके बारे में जानो, तुम दिल्ली कुम्टार कहीं भी हो, अपन जाना चाहिए, तो कि युवाँ जब आगे आएगा, तब ही जाकर के कुछ होगा, कुछ हल्सल होगी, तो सारे युवाँ को मैं यही कहना जाता हूं कि भाई, आओ, और अपने इसे प्नेटफों से, अगर तो सोचल मेडिया, तो से अगर आनी सकते हो, तो वहाँ पर तुम अपनी मुहीम चला सकते हो, जागरुता अगरो लोगो पागुता फेला सकते हो, तो बैजी मिलिया कि गीत लिख राजो, तो कानुन भर, तो मैं जरे चुएका चार फोल्क तुम जशनो, कि भैरक अच्छन बाग बनिया, ये राजिया को इस्तित तुचर, भैरक अच्छन हमारा बॉडर होटुलों मा पटवरी यूपी बिहर के लिए, ठेकेदरी भी गैर काई, दून हरी द्वार बसाई, जूज अमीर बेजने तुन और पाड उथे अंगटे दिखाई, पाड उथे अंगटे दिखाई, पित्र पुर्खों का मिसाया, धुंगा फिर मिसावतुं पित्र पुर्खों का मिसाया, धुंगा फिर मिसावतुं, पनके घडी जोडिवेन, वेथे ना भुलावतुं, वेथे ना बिकावतुं, जल जंगल जमीन तुमरी, तुम समाल अपणू धान द्वार, अपनाई डेर का पोन हुए जला, अपनाई घर का पोन हुए जला, पुर्खों की साहे, बहुती संदर तवीता आपने सुनाई, नुक्सान तो वही हो सकते हैं, नुक्सान तो हो गया है, लेकिन जितनी जल्दी आखर इसमें अब जितना देर होगा, अब नुक्सान की तो संभाव ना है, उससे जादा स्केल पर होगी, और पहाड भिग हम लड़ने लायक भी नहीं रहें, अभी हम यहां पर सोड़कों पर लड़ भी रहें, तस साल बाद हम लड़ भी नहीं सकते, इस सारा पुलीस पर साजन साब उसी साथ हो जाएगा, कुछ नहीं बचाहिए, अभी इस्तिती है, लड़ने लायक है, तो अभी लड़ों अब नाम के है, मैं पूर सैनिक भून तठाइल, छॉख लोलाओ, अलमुरा जनपर, मैं तहा दिल से जो यहां भूकानुन और मुझमास की मा के लिए आये हैं, उनको तहा दिल से धन्याबाद करना चाहता है, तो नाम के है, मैं पूर सैनिक भूएवान तठाइल, चॉख ल करwa कि मेरे मन में में जो हती हे मैं बोलता मा किसी से ड़ता हूं नहीं किसी की ड़र है उन सभी आज हैए नहीं हम देख लिया है तो हमारी कुमामियों बोलते हैं कि घुकुर जोसु बिरोगी देड़ना आग बन करूँ तो वहाली कहानी में चलेगी जब तक हम इनको शत्ता से भाहर नहीं फेकेंगे ना हमको भू कानून मिलेगा ना मून भू कानून मिलेगा यह मान कि आज डर के मारे इन्होंने भू कान कि घूप क्यमांती धामी जी युशी जी लाए हैं युशी जी इन्होंने एक सेकिन डर्कलेसाद लाये से अरेश हाग युशी जी मावु को रहा वह उक्रियों मोज मेला लॉड़ एक तो समझ सकते हैं कि हमारा परीवार का बुख्या किस के इसारों पर चलता है किस इसारो सब्सक्राइब मैं युवाओं से कहना चाहता हूं कुछ आपके हैं अगर आप नहीं लागे तो आने वाला भाईशे ऐसा होगा ना यहां आपका अश्चित रहेगा और ना आपकी सभ्यता रहेगी आप आज तो जैसरी राम बोले हैं लेकिन करको शायद कुछ और भी बोलेंगे मैं किसी धरम और जाती का ग्रोग भी कर रहा हैं तो अभी अभारे साथ अंगल जी आ चुक है तो अंगल जी आपका नाम के हैं मेरा अनाद दिसम्मर जट बहुत ही आले मैं जो रजून में चिंडित राज अंदुन कारी साहीद समीटिका जिल्लत जक्षू राज देली माया है और यह रेली में ब्राबर सब रेली में सब्सक्राइब के साथ में हमारा कहना ही है कि सरकार जो है हम लोगे को फूब बेकु बना रही है आज हमारे नौजवान बच्चों को पहार की महिलाओं को पहार के लोगे पता नहीं कि मूल लबास है हमें उनको समझाना होगा घर घर गहां वह हो जाकर समझाना हो कि हमारे हमारी बूल कैसे लुट रही है हमारे बच्चों को मूल लिवास से कितना फैदा था जब मूल लिवास हमारे पास था तो हमारे बच्चों को से परेले मूल लिवास अनुवारे का कि इसके पाम मूल ल अगर किसी मजबूरी है किसी को लड़की की साजी करनी है इसके बच्चो को पढ़ाना है को जूमारी में जूज रहा है पहार मैदान की बार चल लेए इस पर्ट करना चाहूँगा कि पहार मैदान का जो सवाल है हमारा कहना है कि 1950 से यहां रह रहा है इंडिस्टिश पचाच से जिसकी यह जमी ने ब्यापार कर रहा है नौखरी कर रहा है यह अगर्णा कर रहा है तो हमारा इतरह खंडी है चाहों किसी धर्मजाति करो जितने मर्जी खरीदो, में खिरड़ा हांसे, 16 में खतम कर दिया हमारे पारा है, हमारे पार अधिकार निजाओ, जन्लीन और जन्जाओ का अधिकार है। करनाजिए चुनि से बारे रहे हैंद। कि बीजी का प्राश्पर कर दिया है हम इसका बहुत रोश्पेक्ट करते हैं और तक तर लगते रहेंगे जब तक हमें दोरे चीजे नहीं मिलती है यह भाराइद यह उत्राइखना अपने अफसा सागान से कहना चाहूंगा अपने वीर साथियों से कहना चाहूंगा तो यहां पर जब आपने अफसा सागान से कहते हैं और खत्रूला कहता हूं मुझे बोली मार्ना माटो मैंने तो उसी दिन अपने बचाने त्री को रैपल्स में जमत गया था मां काल कैसा मेरे आशिवाद के रूप मांगा था कि मा मुझे मेरे घर मत भेजना मुझे सहीद करके भेज कर दो कुछ और 形 υ्साहिद भावा कहैता के मा मुझे कुछ निय चाहिए नामा चाहिए ना साहरा चाहिए अपनी पहार की संश्यू कि चाहिए अगर दे तो यह जाता हूं और रहले निकल चुके यहां पर से लगब जंड़ा चौक तक यह रहली जाएगी और मेरा आप सभी से अनरोद है कि मैंना जितने भी यूवा लोग यहां पर आये हैं उनका तो में बहुत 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 दिन्नेवाद करना चाहता हूं जो लगब न है तो इस वीडियो को जाज़ा शेयर करें ताकि लोगों को उत्रहखन की जो यूवा हैं उनको इसके बारे का चले की भू कानून क्या है और हम उत्रहखन देव लिए कितना जरूरी यह भू कानून है तो इसी के साथ लबना व्लॉग करता हूं दगड़े हो और मिलते हैं अगले व्लॉग में जाय देव मुमी जाय तरफ अंदगड़े